हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। इस वीडियो में हम आज आप सभी को द्विघात समीकरण को कैसे हल किया जाएगा उसको सिखाएंगे। तो यहाँ पर देखिए, ये हमारा पहला सवाल है कि x plus three upon x plus two बराबर two three x minus seven upon two x minus one. तो ये एक समीकरण है और ये द्विघात समीकरण है। तो आइए इसको हम देखते हैं कि कैसे यह द्विघात समीकरण है। तो यहाँ पर हम पहले समीकरण को लिखते हैं। पहला सवाल ये हमारा है x प्लस थ्री बराबर, यहाँ ये हमारा हो जाएगा x plus three upon x plus two बराबर three x minus seven upon two x minus three. अब इसका हम तिरछा गुणा कर देंगे, यानी इसके हर को इसके अंश से और इसके हर को इसके अंश से गुणा कर देते हैं हम। तो अब ये हमारा हो जाएगा x into x plus three into two x minus three बराबर इसका गुणा इसके साथ, फिर इसका गुणा इसके साथ, x plus two into three x minus seven. तो इस तरीके से अब हम इसका गुणा कर लेंगे। अब इसका जब गुणा करेंगे तो ये हमारा हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर, एक्स का गुणा एक्स टू एक्स के साथ करेंगे तो टू एक्स स्क्वायर, फिर इसका माइनस थ्री एक्स होगा और फिर ये सिक्स एक्स होगा, तो सिक्स एक्स में से माइनस थ्री एक्स घट जाएगा तो प्लस थ्री एक्स होगा, प्लस थ्री एक्स यहाँ पर हो जाएगा। यहाँ देखिए ध्यान से, यहाँ माइनस थ्री एक्स है, फिर इसका गुणा होगा तो प्लस सिक्स एक्स होगा, तो सिक्स एक्स में से माइनस थ्री एक्स घटेगा तो यहाँ पर प्लस थ्री एक्स होगा। फिर इसका गुणा इसके साथ तीन तिहाई नौ, माइनस नाइन यहाँ हो जाएगा बराबर, फिर इसका गुणा इसके साथ करेंगे तो थ्री एक्स स्क्वायर यहाँ हो जाएगा, एक्स का गुणा थ्री एक्स के साथ होगा तो थ्री एक्स स्क्वायर होगा, फिर एक्स का गुणा माइनस सेवन के साथ होगा तो माइनस सेवन एक्स, और फिर इसका गुणा इसके साथ होगा तो प्लस सिक्स एक्स, तो plus six x minus seven x यानी माइनस एक्स होगा। फिर अब इसका गुणा इसके साथ होगा, दो का गुणा माइनस सात के साथ होगा तो दो सते चौदह, यहाँ माइनस चौदह होगा। अब हम सजातीय पदों को एक साथ कर लेते हैं, तो यहाँ पर टू एक्स स्क्वायर है और यहाँ माइनस थ्री एक्स स्क्वायर है, यहाँ लिख लेंगे हम two x square minus three x square, इधर प्लस थ्री एक्स है और इसको इधर लाएंगे तो प्लस हो जाएगा, प्लस एक्स यहाँ लिख देंगे। यहाँ माइनस नाइन है, इसको इधर लाएंगे तो प्लस चौदह हो जाएगा, प्लस चौदह। अब इधर बाएं पक्ष, दाहिने पक्ष में हमारा जीरो हो जाएगा, क्योंकि हम इसके सभी पदों को दाएं बाएं पक्ष में पक्षांतर कर लिए हैं। अब आइए इसको जोड़ घटा लेते हैं, तो two x square minus three x square, यहाँ माइनस एक्स स्क्वायर बचेगा।
और यहाँ पर प्लस फोर एक्स हो जाएगा, plus four x, three x and plus x four x. और यहाँ चौदह में से नौ घटाएँगे तो माइनस प्लस फाइव आ जाएगा, प्लस फाइव बराबर ज़ीरो हो गया। तो अब यहाँ पर देख रहे हैं एक्स का एक्स स्क्वायर का गुणांक माइनस है तो सभी पदों में माइनस से अगर गुणा कर देंगे तो इसको इस तरीके से भी लिखा जा सकता है x square minus four x minus five बराबर ज़ीरो। अब ये देख रहे हैं हमारा ये द्विघात समीकरण के रूप में रूपांतरित हो गया है। अब यहाँ माइनस पाँच का ऐसा गुणनखंड करेंगे कि घटाने पर माइनस चार आवे। तो यहाँ हम देख रहे हैं कि माइनस पाँच, इसका गुणनखंड माइनस फाइव इंटू वन के रूप में करेंगे। अब यहाँ जो माइनस चार है, हमने बताया कि घटाने पर माइनस चार आना चाहिए तो यहाँ लिखेंगे वन माइनस फाइव। एक में से पाँच घटाएँगे तो यहाँ माइनस फोर आएगा। तो अब ये हमारा हो जाएगा एक्स स्क्वायर। अब इसको हम ब्रेक कर देंगे minus x, sorry, plus x minus five x. Minus four x को हम इस तरीके से ब्रेक करके लिख देंगे plus x minus five x. अब माइनस फाइव यहाँ लिख देंगे, ये बराबर ज़ीरो हो गया। तो इस तरीके से जैसे त्रिपदी व्यंजकों का गुणनखंड किया जाता है, उसी तरीके से हम इसका गुणनखंड कर लेंगे। तो यहाँ देख रहे हैं अब समूह बना करके कॉमन ले लेंगे। तो यहाँ एक्स स्क्वायर है, यहाँ एक्स है, तो एक्स कॉमन ले लेंगे। एक्स जब कॉमन लेंगे तो यहाँ एक्स बचेगा, यहाँ पर प्लस वन हो जाएगा। अब इन दोनों में देख रहे हैं माइनस फाइव कॉमन है तो माइनस फाइव कॉमन ले लेंगे तो एक्स प्लस वन यहाँ हो जाएगा, बराबर ज़ीरो। अब यहाँ देख रहे हैं कि इसमें x plus one है, इसमें भी x plus one common है तो x plus one हम कॉमन ले लेंगे। अब यहाँ बचेगा हमारा x common लेने का मतलब उससे भाग दिया जाएगा तो यहाँ भाग देंगे तो कैंसिल हो जाएगा, यहाँ x बचेगा माइनस फाइव बराबर ज़ीरो। अब हमें ये समीकरण हल करना है। दो व्यंजकों का गुणनफल अगर ज़ीरो होता है तो या तो पहला ज़ीरो के बराबर होगा या तो दूसरा ज़ीरो के बराबर होगा। अगर x यदि पहला ज़ीरो के बराबर होगा, यानी x plus one बराबर ज़ीरो है, x plus one बराबर ज़ीरो है तो x बराबर हमारा आ जाएगा माइनस वन। और ये दूसरा ज़ीरो के बराबर है, x minus five बराबर ज़ीरो तो x बराबर हमारा आ जाएगा फाइव, x बराबर फाइव आ जाएगा। तो इस तरीके से x बराबर माइनस वन और x बराबर फाइव, यही हमारा आंसर होगा। यानी दिया गया जो द्विघात समीकरण है उसका हल x बराबर माइनस एक और x बराबर पाँच। यहाँ ध्यान देना है, अगर द्विघात समीकरण है तो उसके दो मूल होते हैं, यानी x के दो वैल्यू आएँगे। अब आइए अगला सवाल देखते हैं। यहाँ देखिए हमने दो सवाल दिया था, पहला तो ये सॉल्व हो गया, यहाँ पर x का मान माइनस एक आया और एक दूसरा मान x का पाँच आया। अब इसको सॉल्व करेंगे, x square plus seven x plus three बराबर ज़ीरो। तो आइए इसको भी सॉल्व करते हैं हम। यहाँ पर ये हमारा दूसरा सवाल है।
दूसरा सवाल ये है two x square plus seven x plus three बराबर ज़ीरो। ये भी हमारा एक द्विघात समीकरण है, इसको भी ध्यान से देखिएगा। अब यहाँ एक्स स्क्वायर का जब गुणांक दो है तो इसका यानी अचर पद और एक्स स्क्वायर के गुणांक का गुणा कर लेंगे हम, टू इंटू थ्री करेंगे तो तीन दूनी छः हो जाएगा। अब छः का ऐसा गुणनखंड करेंगे कि जोड़ने पर यहाँ धन है तो यहाँ जोड़ने पर आना चाहिए इसके बराबर, तो छः, अब यहाँ सात जो लिखे हैं हम, सात बराबर सात को छः धन एक के रूप में लिख सकते हैं, छः धन एक, यानी छः का गुणनखंड करेंगे छः एक कम छः, और इसको हम सात को ब्रेक करेंगे छः और एक। इसका गुणनखंड हमने बताया कि छः गुणे एक के रूप में लिख सकते हैं, छः गुणे एक। अब इसको हम सात एक्स को छः एक्स धन एक्स लिख सकते हैं, तो two x square plus six x plus x plus three बराबर जीरो। हमने इसका गुणनखंड किया। अब यहाँ देख रहे हैं टू एक्स स्क्वायर और यहाँ सिक्स एक्स है, तो सिक्स और दो में दो कॉमन है तो दो कॉमन लेंगे, एक्स स्क्वायर और एक्स में एक्स कॉमन है तो एक्स कॉमन ले लेंगे, तो यहाँ पर एक्स प्लस थ्री बच जाएगा। अब यहाँ देख रहे हैं दोनों में प्लस वन अगर हम कॉमन ले लेंगे तो यहाँ एक्स बचेगा और प्लस थ्री बराबर जीरो। ये चीज़ ध्यान देना है, अगर कोई कॉमन नहीं है तो हम एक कॉमन ले लेते हैं यहाँ पर। अब एक्स प्लस थ्री इसमें भी है, एक्स प्लस थ्री इसमें भी है, तो आइए एक्स प्लस थ्री कॉमन ले लेते हैं। अब यहाँ पर हमारा बचेगा two x, two x plus one बराबर जीरो। अब यहाँ इसको solve करना है तो दो व्यंजकों का गुणनफल अगर जीरो के बराबर है तो या तो पहला जीरो के बराबर होगा, यानी यदि x प्लस थ्री बराबर जीरो, यदि x प्लस थ्री बराबर जीरो तो x बराबर यहाँ पर इसको पक्षांतर करके दाहिने पक्ष में ले जाएंगे तो माइनस थ्री हो जाएगा। और यदि टू एक्स प्लस वन बराबर जीरो, यदि टू एक्स प्लस वन बराबर जीरो तो यहाँ पर टू एक्स बराबर हमारा हो जाएगा माइनस वन, इसको दाहिने पक्ष में जब ले जाएंगे तो प्लस है तो माइनस हो जाएगा। अब यहाँ देख रहे हैं एक्स के साथ दो का गुणा किया गया है तो इसको दाहिने पक्ष में ले जाएंगे तो भाग हो जाएगा, यानी x बराबर माइनस एक बटे दो। तो इस तरीके से x के दोनों मान निकल आएंगे, x बराबर माइनस थ्री और x बराबर माइनस वन बाई टू, ये दोनों x के मान हैं, यानी x बराबर हमारा निकल करके आया माइनस थ्री और दूसरा मान निकल करके आया है माइनस वन बाई टू। तो इस तरीके से ये समीकरण जो दिया गया है द्विघात two x square plus seven x plus three बराबर जीरो, इसका एक मान यानी एक मूल इसका माइनस थ्री होगा और दूसरा मूल माइनस वन बाई टू। तो समीकरण में मूल को जीरोज भी कहा जाता है, यानी x बराबर माइनस थ्री इसका एक जीरोज होगा और x बराबर माइनस वन बाई टू दूसरा जीरोज होगा। जीरोज इसलिए कहते हैं क्योंकि अगर x की ये वैल्यू इसमें रखेंगे तो ये ज़ीरो के बराबर हो जाएगी, इसलिए x बराबर माइनस थ्री इसका एक जीरोज होगा। उसी तरीके से x बराबर माइनस वन बाई टू रखेंगे तब भी ये ज़ीरो के बराबर हो जाएगा। तो इसीलिए मूल को जीरोज भी कहा जाता है। तो इस तरीके से हमने आज आप सभी को संक्षेप में द्विघात समीकरण को कैसे हल किया जाएगा समझाने का प्रयास किया। आशा करता हूं कि ये दोनों सवाल आपकी समझ में आ गए होंगे। तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक और शेयर करें और चैनल पर नए हों तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ इसी तरह के सवालों के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।